क्यों हम बेटा और बेटी में इतना अंतर करते हैं? समाज का झूठा सच। एक शिक्षाप्रद कहानी। एक आदमी के तीन बेटे और एक बेटी थी। वे विदेश में रहते थे। एक बार उनकी माँ बहुत सीरियस बीमार हो गई। उनके पिताजी ने अपने पहले बेटे को फ़ोन किया, बेटा तुम्हारी माँ बहुत बीमार है, जल्दी से आ जाओ। बेटा बोला, पापा मैं तीन साल की ट्रेनिंग पर हूँ, कृपया आप उन दोनों भाइयों को फ़ोन करके बुला लो। फिर पिता ने अपने दूसरे बेटे को फ़ोन लग किया तो वे बोला, मेरी पत्नी प्रेग्नेंट है, मैं नहीं आ सकता, आप उन दोनों भाइयों को फ़ोन करके बुला लो। फिर बाप ने तीसरे बेटे को फ़ोन किया तो वे बोला, मेरे तो इंडिया आने के सिर्फ अभी तीन महीने बाकी है, फिर ही आ पाऊँगा, कृपया आप उन दोनों भाइयों को फ़ोन कर लो। बाप रो पड़ा। जिस माँ जिस माँ बाप ने बैंक से लोन लेकर उन्हें विदेश भेजा, आज वे ही इनकार कर रहे हैं। वे इतने बिजी है कि माँ तक को देखने नहीं आ सकते। वो खुद को संभाल नहीं सका। उसने फिर अपनी बेटी को फ़ोन किया और माँ के बारे में बताया। बेटी रो पड़ी, कहा, पापा आप अपने आप को संभालिए, माँ को मैं और मेरा पति अभी पहली फ्लाइट से वहाँ पहुँच रहे हैं, आप टेंशन ला ना ले। पिता, अरे बेटा पर तेरे पति के बिजनेस का क्या होगा? बेटी, क्या पापा ऐसे वक्त पर भी आप ऐसी बातें कर रहे हो, माँ से ज़्यादा क्या काम ज़रूरी है? बस आप खुद को संभालो और माँ को संभालो। मैं भी प्रार्थना करती हूँ भगवान से, वो माँ को जल्दी ठीक कर देगा, सब अच्छा ही होगा पापा, ख्याल रखना। बाप सोचने लगा, यही है आज का युग, हम बेटा मांगते हैं बेटी नहीं, पर आज बेटों ने आने से मना किया। जिनके लिए लोन लिया उनकी हम किश्तें भर रहे हैं, और बेटी जिसे हमने कभी मान ना दिया, सम्मान ना दिया, वो अपने सभी काम छोड़कर पति के साथ उसके काम काज व बिजनेस की परवाह न करके अपने पति के साथ सिर्फ माँ के लिए आ रही है। बाप फिर से रो पड़ा, कहा, बेवकूफ़ है वे लोग जो बेटी बेटे की इच्छा रखते हैं। हर तकलीफ में सिर्फ बेटियां ही वक्त पे काम आती है। ये प्यारी बेटियां, ये दुलारी बेटियां, माँ बाप का गुरूर है ये बेटियां। दोस्तों, ये छोटी सी कहानी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.